हेलो प्रेंट्स, तुड़े वी एर गइंग तु स्टार्ट विध ए सब्जेक्ट ओफ विखम सेमेस्टर फाईव एन वन ओप दा इम्पोर्टन सब्जेक्ट दाट इस मेनेजमेंट अकाउंट यहां जेरें आपड़ें मेनेजमेंट अकाउंट सिखिया चीए तो मेनेजमेंट अकाउंट मां आपड़ें त्रोन चेप्टर आम जोवा जाईए तो महत्वाना बुणवाना छे यहां फर्स्ट छे फंड़ेंट जेनु वेटे 20 मांग सनू छे त्यार बाद केसफ़लो स्टेट्मेंट यहां यहां 20 मांग सनू छे अन्ने एक त्रीजु चेप्टर छे स्टांडर कोस्टिंग आने कौस्टिंग मा आपड़े जहम अगाव ना वर्समा कोस्टिंग मा जहम पrodu concoons ing परम्योला भीज उपर अमोंक चेप्टर स्विखे ला आथा एज प्रमाण नोग चेप्टर छे जहमा आपड़े बे पाट मा वेचेल्ओ छे एक माटरील वेरांस छे अने लेबर वेरेंस छे आप बन्ने चेप्टर छे ए फॉर्म्यूला बेस छे अने बन्ने माथी संपु छे जेनू वेटेज 15-15 मांक्स नू छे टोटल अहीं तमरे आरिदना 70 मांक्स नू वेटेज थस है तो आपड़ो छे मेनेजमेंट एकाउंट नो होल सिले बस बोज इज चेप्टर छे अने भणवां मां पनव तो मजाव एवा चेप्टर छे फंद्फ्लो स्टेट्मेंट केस्फेल्ट्व चेप्टर्ज छे थोड़ो फंडामेंटल एकाउंटिंग ने वेटे जापे चेप्टर्स आपड़े बहुं आसान भासा मां समझ सु औने सिखिसू तो चालो स्टार्ट करिए सव थी पेला फंड्फळो स््टेटमेंट फणड फलो स्टेट्मेंट जहारे आपड़े दसे सहीं। तो एनुँ एक प्रॉपर आइडिया, प्रोपर स्टेटमेंट धुरू आइडिया अपने FunFlow स्टेटमेंट थी मडे छे फंडफलो स्टेटमेंट जहरे आपड़े सीखी सु तो अईया फ्रेंड्स आपड़े त्रोण महत्वना स्टेटमेंट अईया बनावाना छे अने जहे तमारे व्यवस्तित सीखवाना छे समझवाना छे और समझी ने एमा आपड़े अकउंटिंग फंड़ेंटल से अपलाइ करवाना छे सौथी पेलू fund flow statement मा कोई statement छे है तो ए statement showing changes in working capital आ statement आपड़े समझवानू छे बिजू तमारे statement समझवानू छे profit and loss adjustment account आ profit and loss account ना थी पन profit and loss adjustment account छे that is totally based on profit and loss accounting fundamentals बेराबर तो एना जेवुद छे पन adjustment account छे है आपड़े समझू and finally we are going to prepare fund flow statement अले fund flow statement मा बेस साइड से एक sources साइड से एक application साइड से sources अले क्या थी fund आवियू और application अले क्या fund वप्राणू तो आज है ए fund flow statement ज्यारे आपड़े प्रिपेर कर सू त्यारे sources अने application आप बनने साइड नो total same थी जासे आपड़े बनने साइड नो total जो same थाई तो आपड़े समझी लेवानू के आपड़ो sum 99% करेक्ट छे अने 99% जो सामाध्य उप्योग करू छू ए तमने बदाने खबर छे है तो आपड़े हावे स्टार्ट करिये छी है साउथी पेला समझवा माटेनू statement showing changes in working capital तो साउथी पेला working capital अटले आपड़े बनी गया छी है क्या working capital means what तो के working capital अटले current assets minus current liabilities आपड़े समझी है जी है तो current assets माँ कई-कई वस्तु आवे एपण आपने खबर छे current liabilities माँ कई-कई वस्तु आवे एपण आपने खबर छे तो आई या जे प्रमाणे आपने बूक माँ तमारू statement showing changes in working capital आपियू छे एज हूँ तम नहीं बतावू छू जेथी तमने ध्यानमा आवे अन्ने आ statement तमारे समझवानू छे समझीने एने सब्दस हो एज इटीज याद राखवानू छे बराबर एले ए प्रिपरेशन तमारे घरे पन करी लेवानी छे तो statement showing changes in working capital आपड़े आ प्रमाणे बनावानू छे पर्टिक्योलर opening balance, closing balance, working capital ना changes, increase थाई के decrease थाई आवे increase, decrease कही दी ते खबर पड़े तो opening balance और closing balance ना difference उपर थी खबर पड़े तो what does it mean by तो यहनों मतला बेचे के 10,000 increase थाई तो increase, decrease कही दी ते खबर पड़े तो opening balance और closing balance ना difference पर थी तो आपने statement चे, current assets बद्धी आपी चाहिए बराबर अन्य एमाथी less करियो चाहिए current liabilities, current liabilities ने less करी चाहिए हवे working capital आपने जारे समझ जिया चाहिए, जारे एक महत्वनी बात याद रखवानी चाहिए के working capital मा current assets minus current liabilities करिया चाहिए current assets minus current liabilities यतला आपने वर्किंग केपिल था से हवे आईया याद रखवा चेवी वात यह चे के increase मा लखो के decrease मा लखो आपधू तो तमने याद रही जासे, आपधू याद चेह तमने, पड़ यह महत्वनी वस्तू समझवानी यह चे के increase मा लखो के decrease मा लखो के जी ते खबर पड़ से तो समझवानी वात यह चे के working capital वते तो increase करवानी चे working capital घटे तो decrease मा लखवानों चेह हवे अगर एन थी आगर समझवानी वरकिंग केपिटल लखो तो के current assets minus current liability तो एक example कमने आप हूँ बराबर current assets मा हूँ एक stock नूँ example लखो बराबर एक stock नूँ example लखो हवे stock अटले current assets असे बराबर अन्य current assets आपनों working capital कही दित लख्या चीह है current assets minus current liabilities हवे stocks for an example क्या आपड़ी current liabilities मा हूँ एक लखो आया creditors current liability तो working capital is equal to current assets minus current liability तो हूँ आया मारी पासे यह मत समझू का बेज बस्तू चे मारी पासे आत्या रहे stock मारी पासे पड़ियो चे 50,000 नो current liabilities मा creditors मारी पासे चे 30,000 मा तो 50,000 माइनस 30,000 करीज तो जे whatever the balance amount मने मड़स है that is my working capital 20,000 हमारी working capital है हवे a stock current asset छे तो हूँ यहां समझवा माटे यहां वीचार हूँ के आ 30,000 हूँ यहां नम राखो चो current liability ना और आ 50,000 नी जगिया हूँ लगो चो यहां 60,000 stock मा वधारो थायो 10,000 नो stock मा वधारो थायो और current asset मा वधारो थायो तो any effect working capital उपर सूँ पड़ से तो आई यहां मारे 50,000 नी जगिया केतला लखवाना 60,000 current liability केतली छे यह यह एमनम मुझरे बाद ही है 30,000 तो मारी current liability 30,000 एमनम छे अने 60,000 मारो current asset थाई यह टले के stock थायो पचास माधी साइट नो थायो तो मारी working capital थासे 30,000 रुपीज बराबर working capital के टी थासे 30,000 तो working capital 30,000 यहनो मतलब के 20,000 माथी 30,000 थाई आ एक महदवनो important example समझवा माधे छे आखा statement ने तो यहनो मतलब यह थायो के जो stock माधारो थाई तो current asset माधारो थाई और current asset माधारो थाई तो working capital माधारो थाई तो आपने पास है यहां simply समझी सकी हैंची है के current asset कोई पन current asset माधारो थाई तो यहने वाइसे वरसा करिये current liability साथ यहनो reverse relationship थाई है current liability वदे तो working capital घटे current liability घटे तो working capital वदे समझागी हो ओके तो आपने खबर पड़ी जैसे के closing stock closing stock माधारो थाई तो increase माधारो थाई तो इंक्रीज माधारो थाई यहां 50,000 चा नहीं 40,000 था यहां तो घट यहां तो आप decrease माधा लगशू creditors this reverse relationship छे creditors है यहां 1 lakh ना चे अने 1 lakh 20,000 ना था यहां closing balance तो creditors वद्या creditors वद्ये तो working capital घट है तो decrease माधा लगशू तो आ तमरू statement showing changes in working capital छे दरेक statement माँ आपड़े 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 लहास है सम्मा यह बधिद वस्तु आपड़े यहां लगपना छे यह बधिद वस्तु आपड़े यहां लगशू अने accordingly increase decrease लगशा जासू एविज रितना total current assets अन्या लगशा पछी liabilities माथी minus करवानी छे अब ते liabilities मा पेला current assets मा जोई ले cash balance, bank balance, closing, stock, debtors, bills receivable, expenses paid in advance, income tax, income not received then temporary or short investment पड़े यहां साथे ले लिदा छे total current assets साथे current liabilities माइनस करी छे, creditors छे, bills payable छे, bank code राप छे then after unpaid expenses पड़े यहां पिया छे, income received in advance छे okay, current liabilities अहिया छे, तो finally आपड़े यहां खबर पड़े खरे खर increase थयू छे के decrease थयू छे, अवे, आ बन्ने साइट नो आइन्या नो total, आइन्या नो total बराबर यह यहां आपड़े लई आउसू, आइन्या लिया आउसू, अन्या लिया आउसू वे, आ बन्ने नो जे difference आवे, यह आपड़े आइधर यहां, ओर यहां पाम छे आ increase नू column छे, आ decrease नू column छे, decrease नू column छे, decrease नू column नो total 2 legs आवे छे, अन्या increase ना column नो total, आइन्या, for an example, के 1 leg 50,000 आवे छे तो एन्या मतलव सू छे के decrease वधारे छे, तो यहां सू लक्सू, decrease in working capital increase नो total छे, ए, बीजू example आपकोछू के, increase नो total 3 legs रूपीस छे अन्या decrease नो total 2 legs रूपीस छे, तो सू थायू, increase वधारे छे, तो difference है यहां आउसे, तो यहां सू के, increase in working capital तो आ एकदम ज्यान मा विग्यो, आ एनू एक basic structure छे, working capital नो, statement showing changes in working capital आने ए आपने आरीतना याद राखवानू छे, आने याद राखी ने में जे logic समझाब युझे, ए लोजिक मुझब, एने समझी, आने आपने, आपने कोई पनेक नोर्स जे बनावत होई, एमा लखी लेवानू छे, आने लखी ने जेम में तमने बाद करी, के current assets साथे एनो direct relationship छे आने current liability साथे एनो reverse relationship छे, ए प्रमाणा अपड़े increase decrease मा लेवाना छे, नो समझातू होई, तो वरामवर वीडियो पोस करीने पन, आपड़े आ वस्तु पाछी सीखी सकी यम छे, बराबर, ओके, तो आ थायू statement showing changes in working capital, देन आपड़ार आपड़े एक बिजू statement बनावानू छ ये छे यह या, adjusted profit and loss account, हवे, adjusted profit and loss account जयरे तमें बनावसो, तो आमा आठली item आउमा fix करेली छे, आईए यह तमने बतावेली statement मा जे छे, एटली item आउमा fix करेली छे, एटली ज बस्तू आइए आपड़े दर्सावनी थासे, बराबर, आठली ये ने पन आपड़े यादद ज त्रोने त्रोन स्टेटमेंट ने आपने क्रेम कर लेवाना छे एथले के गोखी लेवाना छे ब्राबर काके आमन दर्शावेली बस्तोज आपने वारमवार आपना सम्मा अभवानी छे एथले इने पाका करवा बहुत जरूरी छे सउसी पहला क्या थी स्टार्ड कर सो तो कुंपनिंग बेलेंस ओफ्रोफित लोस एप्रॉपरीश ने इकाउंट यह क्रेडिट्स। अपने तो आपना सम्मा आपने जे बेलेंस के OS लेवा निछे अनैं क्लोश क्लॉज़न बेलेंस ए Museum activities प्रोप्टी यह से नेकाउट बराबर ओके तो यह आपना सम्मा पेले जैसे आपने कई फाइंड करवानी ना थी हब अऊँः डेबिट सैथी स्टार्ट करू छू डेबिट सैड में कई-कई वस्तो आउसे तो डेबिट सैड में वोटे भागे आपना लोस छे नौन केस आईटम छे आप बदीच आईटमा आपने डेबिट सैड में दरसावानी छे तो लोस औन सेल आफ 4 यह शे में चे कोई याने फंड उपर इफेक्ट नत थाई नौन केस आइटम चे प्रोविजन फोर इंटरिम डिबिडन्ड एप्रोप्रियेशन फोर अधर रिजर्स बराबर डिबेशन पण याँ आपने मुखी देवानों चे है कौई पण वस्तु राइट ओफ थाई पेटर्न चे गुडवील चे है काई पण राइट ओफ थाई तो याँ आपने लखी नाख्येची है सेर डिसकाउंट राइट ओफ करियो होई तो पने यह लखिया छिए प्रेफरेंस सेर रिडमसन प्रीमियम राइट ओफ राइट ओफ जितली पन बस्तू थाई चे बद्धीज आपड़े डेबिट साइड मा लखी लेवानी छे देन आपड़े डिबेचर रिडमसन प्रीमियम राइट ओफ प्रिलिमिनरी एक्सेंस राइट ओफ ता जितलू पन राइट ओफ थाई चे इस वेल एस रिजर्ब माँ के प्रविजन माँ कोई पन बस्तू ट्रांसफर थाई चे अने लोस जे आपड़े त्या डेबिट करिया चे पी एए ंडेल अकाउंट माँ तो आपिज भस्तु आपणी डेबीट सेट में लखवाणी, आतली पज्तु आपड़े हैं, आउसे, बीजी भस्तु आपड़े लखवाणी थती नथी, काके profit and loss account मा' घटिझ बढ़े भस्ती लखवानी थाई चे., देन आपटर credit सेट में, credit सेट में बहु लिमिटेड आइट इंकम पणिया लेवानी बिजनेस नीचे इंकम नाथी एंचता लिवाई गी छे तो इंहें प्रलाई लेवानी छे ओके अटलू थाई गया पछी आछे आपनों बैलेंसिंग फिगर छे आपना सोधवानों छे एनों वड़लागे छे के डेबीट साइड नों टोटल लगावस जे बैलेंसिंग फिगर मड़ से आपने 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 फंड फ्लो स्टेटमेंट माद रिजू जे जे स्टेटमेंट आपने बनावी अची है एमा आपने ट्रांसफर करवानों छे बराबर अले पियंड एडजस्मेंट एकाउंट मां थे आप आपने आइटम सुधी आने फंड फ्लो स्टेटमेंट माँ ट्रांसफर करवानी था से जे वर्किंग केपीटल चेंजिसनु स्टेटमेंट बनावी अगाउ बराबर एमा जे आपने आपने आईया इंक्रीज और डीक्रीज इन वर्किंग केपीटल छे बराबर एजे फिगर मर से आईया आथवा आईय generated from business operation, आप बनने एक कज नाम चे, बनने मती कोई पने एक नाम लखी सको तमें, तो ए आपड़े fund flow statement माँ ट्रांसफर करवानू छे, तो आ थाइगिए तमारू profit and loss adjustment account बराबर debit side और credit side बनना अभी गई, limited, तो profit and loss adjustment account पनो ध्यनमा अभी ग्यों, आपड़े जोही लेवानू छे समझी लेवानू छे, आने एपना सब दसव आपड़े गोखी लेवानू छे, and finally आपड़े study करवाना छे, fund flow statement, तो आतमारू छे, fund flow statement, अब fund flow statement माँ बे साइड में तमने पहला जम गईू, कि एक inflow छे, और एक outflow छे, एक sources छे, और एक application छे, आने पड़े बेलेंस इतना format मा जम बना विया छे, ए जरीतना आपड़े बना वानू छे, बराबर, पर्टिकुलर माहिया आपड़े sources of the fund लखे छे, amount लखे छे, and finally आपड़े application of the fund, अने amount, अले आ end of the year बना वा मावे, थमेशा, अले आखा वरस दरमियान आपने क्या-क्या थी fund मढ़ियू, क्या-क्या थी fund generate थायू, अने आखा वरस दरमियान कई-कई जगे fund apply थायू, एटले क्या उप्योग दो, जे जगे पैसा जसे, fund एटले समय समझो के amount जसे, पैसा जसे, तो ए जे पन जगे जाई छे, ए बदो या application of the fund मा लखे छे, ओके, तो आने पहला समझी लई आया, चलो, तो increase in equity share capital, आपने मताई के increase, तो आपने हमेशा ख़बर छे के 2 वरस नी balance आप ये से, पेला वरस आपने एम की दूए के आपनी capital छे ये 2 लेक्स रूपीज नी छे, औने बीजा वरस नी balance आपने 3 लेक्स रूपीज नी बता भी होई, तो इनो मतलब के गया वरस आपनिंग बेलेंस 2 ल आपने बार पाड़िया से, नवा equity share जो तम्हें बार पाड़ो, तो पैसा आवे, source आवे, generate थाई, fund, बराबर, एटले increase in equity share capital होई, तो sources of the fund मा आऊ से, एविज रितना increase in preference share capital, debenture का issue करिया होई, तो पन पैसा आऊ से, fund आऊ से, sale of fixed assets, आपने fixed assets भेश ये, तो पैसा आऊ से, definitely, बराबर, तो पन sources छे, sale of investment, काई investment भेश से, तो पन आपने पैसा आऊ से, decrease in working capital, working capital, yes, ए working capital क्या थी लेवानी छे, तो आपने ये जो यूने, बराबर, increase, decrease नू statement, आपने, working capital वाड़ू statement जो यूने, येमाँ decrease होई, decrease in working capital होई, बराबर, तो ये आपने sources side लगवानू छे, अगे, and finally, fund generated from the operation of the business. बराबर, जो profit होई, profit होई, fund generated from the business operation आपने जो ही न, fund generated from the business operation, बराबर, तो ये fund generated from the profit होई, तो आपने sources side मां लगशू, loss होई, तो अप्लिकेशन side मां लगशू. अब एप्लिकेसन साइड मा जोईए एप्लिकेसन मा बाइबेक आपड़ेक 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 बराबर तो पण फंड जशे धन आपटर डिबेंचर रिडम्शन डिबेंचर के रिडम्शन थाई तो रिपेमेंट अप दा बेंक लोन बेंक लोन परत करिये छी अपने purchase of fixed assets sale करसो तो फंड आउसे purchase करसो तो फंड जशे purchase of investment tax paid आपने काई चुक कविये छी है income tax के काई पन, dividend paid, काई पन dividend pay करिये छी है, आप बनने ना प्रोवीजन, आप बनने ना प्रोवीजन छे ए P&L adjustment account मा आउस है, पन जो payment काई थाई छे तो ये fund flow statement मा application side लगवाणूँ छे, increase in working capital आफिकर क्या थी मढशे, तो आपने पेलू याद तो स्टेटमेंट, स्टेंग, चेंग, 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 तो decrease आपड़े sources side लगवानुचे, आने increase होई, जो अब येमाथी एक हसे, बनने नहीं होई, increase in working capital हसे, तो आपड़े application side लगवानुचे, आने fund outflow from the operation of the business, ये क्या थी मढ़से, तो आपड़े P&L adjustment account ग बनने नहीं होई, तो ये लगवानुचे, अने हम्मेशा तमने एक आनन थसे, कि आ स्टेटमेंट माँ जेम बैलेंसीट माँ टोटल मड़ी जाई छे, बनने साइड नो, येम आनो टोटल पौन बनने नो टेली थी जासे, आ फिप्टी लेक्स आउतु होशे, तो आपन स्टेटमेंट शों end зачем sin working capital, π&L Adaptment Account & fund flow statement, ता 23 स्टेटमेंट तमारे याद करी ले वाना छे, समझे लेवाना छे, अने पाका कर ले वाना छे, बाके नो आपरे आमां सम कई रीते calculate थाई छे, silly just mean procedures, कैया टैमना सम पूच है छे, ये आपरे next lecture मां जोशहhstu, तैंक यू